बॉलिवुड अक्ट्रेस जैकलिन फनांडस के साथ हुआ है धोका और ये धोका उन्हें किसी और ने नहीं बलकि खुद कॉनमान सुकेश चंद्रशेखर से मिला है जिसके साथ लिंग की वजह से इनका नाम 200 करोर के extortion and money laundering केस में आया है Yes, you heard it right जैकलिन ने कॉनमान सुकेश चंद्रशेखर से related केस में एक surprising statement दिया है जिसमें वो सुकेश पर उनके emotions से खेलने का आरोप लगा रही है जब से जैकलिन फनांडस का नाम 200 करोर के extortion and money laundering केस में आया है उनके fans परिशान है और अब खुद जैकलिन ने भी जैन 16 को डेली के पटियाला हाउस कोट में एक surprising statement दे कर कॉनमान सुकेश से उनका association clear कर दिया है reportedly जैकलिन ने कहां कि कॉनमान सुकेश चंद्रशेखर ने उनके emotions के साथ खिलवार किया और उनकी life hell बना दी इतना ही नहीं जैकलिन ने ये भी कहां कि सुकेश ने उन्हें misled किया और उनका career बरबादी की तरफ धकेल दिया और उनकी खुशियां शीन ली वही इस case में नौरा फतेही भी डेली के पटियाला हाउस कोट में as a witness अपियर हुई नौरा फतेही ने अपने statement में खुद को इस case में victim बताया और कहां कि सुकेश ने पिंकी एरानी के जरीए उन्हें अप्रोच किया था और सुकेश की girlfriend बनने के बदले big house और luxurious lifestyle के कई promise किये थे नौरा ने कहां कि उन्हें कहां गया था कि कई actress सुकेश के साथ आने के लिए मरी जा रही है हाला कि नौरा ने ये भी कहां कि वो कभी सुकेश से मिली नहीं है और उन्हें समन मिलने के बाद ही इसके बारे में पता चला है reportedly नौरा ने कहां Initially, I did not know who सुकेश was Later, I thought he used to work at a company called Ellis Corporation I neither had any personal contact nor did I ever have any conversations with him ED का आरोप है कि नौरा फतही ने सुकेश से एक international brand की luxurious car gift में ली थी जबकि नौरा का कहना है कि ये कार उन्हें कौनमान सुकेश की wife ने चिनमे के एक event में participate करने के बदले present की थी Jacqueline Fernandez ने court में एक fresh appeal दर्श कर थी overseas travel करने की मांग की है जिस पर court ने Jacqueline को राहत देते हुए ED को notice जारी किया है Jacqueline की appeal पर 25th January को hearing होगी वेल इस case से जुड़े और भी updates हम आप तक पहुचाते रहेंगे प्राओंडरे में आप तक पहुचाते हुचाते है